अयोध्या में सरयू नदी खतरे के निशान से ऊपर पहुंच चुकी है। नदी 60 सेंटीमीटर ऊपर ऑलरेडी बह रही है, जिस वजह से तराई और माझा बेल्ट में किसानों की जो फसलें हैं वो ऑलरेडी डूब गई है। किसान बहुत परेशान हैं, किसानों के घर भी बाढ़ की चपेट में आ चुके हैं। किसान अपने मवेशियों के साथ बांधों पर शरण लिए हुए हैं, किसी तरह से अपने और अपनों की जान बचाने के लिए वहां पर पहुंचे हुए हैं। ग्राम पंचायत तिहुरा माझा के बंदे से सटे हुए क्षेत्र में पानी ही पानी नजर आ रहा है, जिस वजह से धान की फसल, करवी की फसल, गन्ने की फसल डूब गई। यहाँ के किसान बेहद परेशान हैं, दुखी है, क्योंकि उन्हें जबरदस्त नुकसान हुआ है। वासुदेव यादव हमारे साथ संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ लाइव कनेक्ट हो गए हैं। वासुदेव, वहां पर बाढ़ की वजह से, जल भराव की वजह से किस तरह की परिस्थितियां, किसानों को कितना नुकसान और प्रशासनिक स्तर पर किसानों को राहत पहुंचाने के लिए क्या तैयारियां की जा रही है, क्या व्यवस्था?
जी शिल्पा जी बिल्कुल बताते कि अयोध्या सरयू नदी में काफी जल वृद्धि हो गया है और खासकर नेपाल से पानी छोड़े जाने के कारण अयोध्या सरयू नदी में जल का विकराल रूप धारण कर लिया है। बता दें कि सरयू नदी में जल वृद्धि के कारण जहां पे राम भक्त श्रद्धालु सरयू में स्नान करते थे, सीढ़ियां पानी में डूब गई हैं और तटीय इलाका जो है, जो माधा बेल्ट है, नदी से सटा हुआ इलाका, वहाँ किसानों की फसल जो है जलमग्न हो गई है और वहाँ के जो किसान है अपने मवेशी के साथ बंधे पर शरण लिए हुए हैं। हालांकि जिला प्रशासन की ओर से जो बाढ़ पीड़ित हैं उनको मदद पहुंचाया जा रहा है, शेल्टर रूम बनाया गया है। खासकर पूरा बाजार, मया बाजार और अयोध्या का जो रुदौली सोहावल क्षेत्र है, जो अयोध्या सरयू नदी से सटा हुआ क्षेत्र है, वहां पे जलमग्न की स्थिति है। केंद्रीय जल आयोग विभाग के अनुसार लगभग 60 सेंटीमीटर से भी ऊपर अयोध्या में सरयू नदी प्रवाहित हो रही है, जिसके चलते तटीय इलाके के लोग परेशान हैं। इतना ही नहीं, अयोध्या के नदी का जो सरयू नदी है उससे सटा हुआ इधर गोंडा का क्षेत्र, जो बस्ती का क्षेत्र है तटीय, वहाँ भी इस तरह की दिक्कतें हो रही हैं। जिला प्रशासन की ओर से जो व्यवस्थाएं की गई हैं वे ऊंट के मुंह में जीरा साबित हो रही, क्योंकि सरयू नदी का जलस्तर धीरे धीरे बढ़ रहा है।
परिस्थितियां तो काफी विकट है, तस्वीरों को देखकर समझा जा सकता है वासुदेव, लेकिन राहत मिलने की कब तक उम्मीद जताई जा रही है, कब तक जलस्तर थोड़ा कम हो सकता है और जो किसानों को नुकसान पहुंचा है उसकी भरपाई के लिए क्या तैयारी?
जी बिल्कुल, बता दें अभी केंद्रीय जल आयोग विभाग का जो कहना है कि बाहर से पानी छोड़ा गया, जिसके चलते सरयू नदी में जल वृद्धि हुई है और कह रहे हैं कि अभी पानी जो है धीरे धीरे बढ़ ही रहा है। जिला प्रशासन की ओर से यहाँ पे लोगों को राहत पहुंचाई जा रही है जो बंधे पे शरण लिए हुए हैं। हालांकि अभी जो सरयू नदी में जलवृद्धि के कारण जो किसानों की फसल जलमग्न हुई, चाहे वे धान की हो, चाहे करवी की हो, चाहे गन्ने की हुई है, उसका यहाँ पे स्थानीय जो राजस्व के अधिकारी हैं, लेखपाल होते हैं, उसका सर्वे करके कर रहे हैं, जो उसका मुआवजा होगा दिया जाएगा।
ठीक है,
लेकिन बहरहाल सरयू नदी में लगातार जल वृद्धि होने से किसान जो हैं, तटीय इलाके के लोग हैं, काफी यहाँ पे परेशान नजर आ रहे हैं। जी।
शुक्रिया आपका वासुदेव यादव इस पूरी बातचीत के लिए, इन तस्वीरों के लिए, इस पूरी जानकारी के लिए धन्यवाद।